है हाई वरीवन वेलकम बैक टू माई चानल प्रविक्षा लेम टालेंट इस माई योटीव चानल और गाईज आज की वीडियो में वह फेशल करने चारे हुँ जिसका फेशल किट हमने लास्ट वीडियो में बनाया था पापाया फेशल किट जो मैंने प्रॉपर तरीके से प् की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल चाएगी आप वहाँ पे जाके ज़रू चेक करना कि ये फेशल किट बनाते कैसे हैं उसमें मैंने एक्स्प्लेइन करके आपको बताया है अचके वीडियो में मैंने आपको पूरे बारा स्टेप्स पता हैं फेशल रिलेट से थ्री मिनट तक करना होता है क्लींजिंग करता क्या है क्लींजिन हमारे फेश पे जितना भी एक्से सॉयल होता है उसको रिमूव करने में हेल्प करता है और साथी साथ ड्राय डेट स्कीन होती है उसको निकालता है तो इसलिए हमें पहले क्लींजिंग करना होता है आज हम जो facial कर रहे है उसका base है papaya तो हमने papaya क्यों लिया है क्योंकि papaya में vitamin C होता है vitamin A, potassium, magnesium और fiber भी होता है papaya की help से क्या होتा है हमारे चेहरे पे जितना भी pigmentation dullness और हमारी skin damage हुई होती है तो उसको कम करने में papaya हमारी help करता है इसलिए हमने पापाई यूज किया है और साथ ही साथ रिंकल्स, fine lines भी reduce करता है और हाँ इस cleanser में मैंने क्या डाला है lemon जो dry skin वालों के लिए बिलकुल भी नहीं चालता तो dry skin वालों लिंजर में क्या मिक्स करना है, दूद ले सकते हैं, दही ले सकते हैं, बट वो लेमन नहीं डाल सकते हैं, यह पॉइंट आपको याद रखना है, लेमन यूज करने का एक अपना ही तरीका होता है, अगर आप उसका सही से इस्तेमाल नहीं करोगे, तो आपको उल्टा होता है, जो आप सबको तो पता ही है, तो लेमन में जो टॉक्सिक है, वो उल्टा रियक्शन कर जाता है, लेमन हुआ, मुल्तानी मिट्टी हुई, अगर आप इसका सही से इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो आपको इसके साइड इफेक्ट्स जेलने पड़ेंगे, तो इसका जो मिटे डाडेट स्कीन और एकसे सॉयल सब कुछ निकल जाता है, अफटर क्लींजिंग सेकंड स्टेप स्क्रबिंग होती है, जो डर्ट पार्टिकल्स ओपन पोस में से रिमू करता है, और हमारे फेस पे जितने भी ब्लैक और वाइट हेड्स होते हैं, उनको भी रिमू करता है, स्कीन भी सॉफ्ट करता है, और रिलाक्सेशन भी मिलता है, लेकिन हाँ, अगर आपकी स्कीन बहुत ज्यादा सेंसिटिव हो, तो आपको बिल्कुल माइल्ड हतों से स्क्रबिंग करना है, और इसमें मैंने शक्र डाली है, क्योंकि मुझे वीडियो पनानी थी, आपके स स्क्रबिंग करते टाइम, आपको कोई भी स्टेप्स नहीं फालो करने पड़ते हैं, वो बस आपको फेस पे लगाना होता है, क्योंकि आपको डर्ट निकालना होता है, ब्लाक एड वाइट निकालने होते हैं, ताकि मसाज क्रीम जो है, वो आपके स्कीन में अच्छे से बाल्स होता है, उसको नहीं रहने देना चाहिए, ताकि आप जब भी मसाज क्रीम अपलाई करने चाहते हो, तो वो अच्छे से अप्जव हो जाए, और आपके स्कीन पे मसाज करते टाइम, कोई हाश ना हो, कोई रेडनेस ना आए, तो इसलिए आपको स्क्रब नहीं रहने पड़ती है, बट में खुच जो करती हूँ, मैं पहले स्टीम लेती हूँ, फिर उसके पाद मसाज क्रीम अपलाई करती हूँ, जो नैचरली प्रोसेस होती है ना फेशल की, उसमें स्क्रबिंग के बाद सीधा मसाज क्रीम आती है, फिर स्टीम लेते है, फिर ब्लाक हेट व ना ही चाहिए क्योंकि हर किसी को black head, white head की problem होती है तो हम इसे अच्छे से remove कर पाते हैं तो यह जो process होती है यह बहुत important होती है उसके बाद ही हम बहुत जादा fresh और clean face हमारा पाते है तो finally जो important step है third वाली massage वो हम करने जा रहे हैं यह जो तीसरी step है वो facial की सबसे important step है क्योंकि इ facial cream हमें observe करनी होती है skin में और pressure point यह वो जो सब कुछ होता है वो इसमें होता है तो आज में step by step आपको massage करते कैसे है वो दिखाऊंगी हाला कि हम कुछ से जादा दूसरे पर बहुत अच्छा कर सकते हैं बट हम खुद के face पे किस तरीके से steps टाल सकते है वो सिखाऊंगी तो step number one lifting of the cheek यह जो step है इसमें आपको क्या करना अपनी cheeks को उपर की तरफ lift करना है जैसे मैं कर रही हो आप देख सकते हो यह आपको हलका सा pressure दे के करना है step number two बल्कि यह जो सभी steps है इनको आपको हलका सा pressure दे के ही करना है actually हम जब भी massage करने जाते है ना massage cream apply करने जाते है तो start हमें चीन से ही करनी होती है वही से normally शुरुवत होती है बट मैं खुद का करी हूँ खुद का करने जा रही हूँ तो उसमें कौन से और कैसे step डालेंगे ना तो हम कही से भी start कर सकते है बट normally आपकर आप दुसरे का कर रह इन पे try करके दिखाऊंगे आपको visual के face पे बहुत अच्छे-च्छे steps होते है आप एक दूसरे का कर सकते हो घर में अगर आपके घर में कोई हो तो वो facial बहुत अच्छा हो जाएगा आपके लिए मैं हमेशा ऐसा ही कर दियू तो बी honest यह जो आप step देख रहे हो ना यह मेरे खुद की step यह मैंने खुद से किया है मैंने कही पे नहीं देखा है मैंने सिर्फ imagination करके और facial करके मैंने यह सिर्फ करके देखा और यह मुझे beneficial लगा कि यह हमारे jawline को अच्छे से रख सकता है यह वाली step तो इसलिए मैंने इसमें add कर दी यह वाली और मैं फिर से lift कर रही हू अपने चिक को step number 4 में मैं फिर से open finger से उपर की तरफ lift कर रही हूँ chin को plain pressure देके step number 5 इसमें आपको क्या करना है अपने forehead पे बिल्कुल मेरे तरीके से हमारे दोनों भी हातों की index finger जो है उनकी help से आपको criss cross motion में हलका सा pressure देके आपको यह step करनी है हर एक step करते समय आपके हात में उंगलियों में normal सा pressure होना चाहिए ताकि जो pressure points है वो दब जाए और हमारा blood circulation अच्छे से हो then step number 6 lifting of the eyebrows इस step में आपको क्या करना है आपके thumb और index की help से आपकी eyebrows को अच्छी तरीके से pressure देके light pressure देके eyebrows end पे general stroke करना है बिल्कुल softly calmly आपको करना है step number 7 इसमें भी आपको आपके eyebrows को lift करना है उपर वाली तरब से यह जो massage steps होते हैं इसमें बहुत से steps होते हैं जो हम खुद के उपर नहीं कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ दूसरे के उपर कर सकते हैं कि cupping हो, pinching हो, typing हो, ऐसा net हो, scissor stroke हो ऐसे बहुत से steps होते हैं जो सिर्फ दूसरे के उपर हो सकते हैं वह मैं आपको बाद में विशाल के उपर जरू दिखाऊंगी हर एक step होती है ना उसके पीछे कोई ना कोई reason होता है ऐसा नहीं होके हम कर रहे हैं और हमें reason ही पता नहीं हो अब यह देखो step no.8 इसमें हम क्या करने वाल हैं अपनी ring finger की help से बाहर से अंदर की तरफ clockwise wrinkle के opposite हमें यह step करनी है बिल्कुल वैसे जैसे मैं कर रही हूँ और यही finger क्योंकि इसमें ज्यादा pressure नहीं होता यह बहुत हलका काम करती है हमारा eye area जो है बहुत नाजुक होता है उसमें हम ज्यादा pressure नहीं डाल सकते इसी लिए हम ring finger ही use करेंगे और मैं eyeballs के उपर हमारे eye lid पे criss cross motion में यह वाला step भी कर रही हूँ यह भी बहुत important है इससे क्या होता है हमारे eyes को relaxation मिलता है बहुत अच्छा step है वो भी बलकि यह सारे steps जो है ना वो बहुत important है हमारे skin के लिए क्योंकि इससे जो pressure हमारे skin परता है ना हर एक point पर जो pressure परता है इससे blood circulation सही से होता है जो होना चाहिए होना बहुत जरूरी है skin के लिए उससे health बढ़ती है तो यह minimum month में एक बात जरूर करना चाहिए यह वाली step भी जो आप देख रहे हो ना यह आपको हमेशा करनी चाहिए कोई भी essential oil कोई भी important oil होता है हमारे skin के लिए उसको लगा के यह हमेशा करनी चाहिए जिसे हमारी jaw line हमारी cheek हमारे face का shape अच्छा बना रहें तो यह करना चाहिए आपको हमेशा step number 11 यह step सिर्फ वो ही लोग कर सकते हैं जिनके नाखुन nails बढ़े ना हूँ मेरे बिल्कुल भी बढ़े नहीं है क्योंकि मुझे cooking करनी पड़ती है बेबी संभा यूज करके clockwise अंदर की तरब से बाहर की तरब जाके skin को lift करती हूँ इससे blood circulation और भी अच्छा होता है ऐसा मुझे लगता है step number 12 actually यह step नहीं है यह pressure points है इसको आपको हर एक दो steps के बाद करना होता है लेकिन यह मैं आपको separately क्यों बता रही हूँ क्योंकि मैं special करते time आपको सीखा भी रही हूँ तो इसलिए मैंने इसको separately लिया है बताने के लिए यह जो मैं आपको दिखा रही हूँ ना यह pressure points है जैसे कि मैंने start कहां से किया है center of the eyebrows गाइस प्लीज मुझे आभी इग्णोर करो मैं बहुत गंदी लग रही हूँ आपको सीखाने के कोशिश करे हूँ और इसी वज़े से शायद मैं इतनी dirty हुई हूँ प्लीज इग्णोर करो यार हाँ तो मेरा पहला pressure point कहां पर है है लाइन पर सेकेंड वाला center of the eyebrows तीसरा कहा था temple area में जैसे कि eyebrows के end पर और फिर center of the ears, down of the ears इस तरीके से हम pressure point दे सकते है हमारे face के उपर और यह आपको cup cup देने हैं जब आप एक दो step करते हो इसके बीच में आपको फिर से pressure point देनां फिर दूसरे steps करने है फिर आपको pressure point देने है इस तरीके से आपको facial करना होता है अब मैं रीमू कर रही हूँ, मेरा फेशल क्रीम, यह आप गलो देख रहे हो, मेरा जो फेस है वो चमकने लगा है, आप देख सकते हो, वाइट लग रहा है, और चमक भी आई है, एक अलग ही तरीके की, और मैंने भी बहुत टाइम के बाद अभी फेशल किया है, एक महना हो चुका था अब मैं फेसपैक लगा रही हूँ, मैंने फेसपैक कैसे बनाया था, आपने देखी लिया है, प्रिवियस वीडियो में, मुलतानी मिट्टी का यूज किया है मैंने, और अगर आपकी ओईली स्कीन हो ना, तो आपको सिर्फ मुलतानी मिट्टी लगानी है, अगर एक नहीं ह अगर बहुत जादा ड्राय स्किन है तो आपको इसमें मलाई डाल दी हैं, दूद वाली जो मलाई होती है आपको, तो मुलतानी मिट्टी के बहुत सारे अलग-अलग यूज होते हैं, अलग-अलग तरिके से हम इसका यूज कर सकते हैं, लेकिन आपकी स्किन कौन से भी और इसका सही से यूज करते कैसे है यह भी आपको बाद में बताऊंगे लेकिन होती बहुत अच्छी है बट साइड इफेक्ट्स भी कर सकती है वो क्यूं और कैसे यही मैं आपको बात में बताने वाली हूँ दूसरा विडियो बना के और हाँ फेशल क्रीम आपने लगाई व पेसमे न आपको यह पांच-दस मुनटन आपको मसाज करना होता है फेश पर पूरा। लम फेशल होता है वो हमारा अप作र 15 अच्छा के itself काफी होता है बिसमीन बहुत जाद आद हुये पंद्रा मिन, तक कर सकते है आधि मैं व्यू पह सकते है नहीं के लिए कुछ हुष है तो वेट करने के अलावा आज मेने बहुत टाइम के बाद इस तरी कि कोई हेर्स्टाइल की है क्योंकि इतना time कहा मिलता है यार वीडियोज बनाने होते ही है वह हेर्स्टाइल करने को भी time नहीं मिलता आज मेने कुछely करने देखा अच्छा लग रहा है क्योंकि फेशल भी करना था। जब ही मुझे फेशल करना होता है। तो मैं फेशल उस ताइम में करती हुनिए है, जब मुझे हेड वाश करने होते हैं, नहाने के पहरे जिस दिन वैक्सिंग किया हो तो यह सब टाइम देखके मैं फेशल करती हूँ तो एक ही साथ सब कुछ हो जाता है अब मेरा फेस पैक जो है वो सुप चुका है अब मैं वाश करने चारी हूँ करके भी आई हूँ मैंने अच्छे से वाश किया है आप देख सकते हो मेरे पर कितना गुलो कितनी चमक आई है बहुत इफेक्टिव फेशियल है गाइज अगर आप इससे सही से करें सही तरीके से अगर आप इसका यूज करें अप्लिकेशन करें तो सच में बहुत अच्छा रिजल्ट आ सकता है आपको घर में बढ़के अभी मैं मॉश्टराइजर मेरा नहीं लगा रही हूँ मैं नाच्रल अलोवेरा जेल लगा रही हूँ क्योंकि वो थंडा होता है अच्छा होता है कोई भी चीज अगर आपने की हुई हो ना जैसे कि फेशियल हो वैक्सिंग हो कुछ भी हो तो उसके बाद आपको अलोवेरा जेल थोड़े ताइम तक अच्छा रहता है तो मैं हमेशा यही करती हूँ, वैक्सिंग के बाद मैं आलो वेरा जेल अपने हाथ उपर, पेर उपर लगाती हूँ, सही लगता है, ठंडा लगता है, तो सही काम करता है आलो वेरा, तो एक गंटे के बाद मैं फिर से face wash करूँगी और मेरा जो moisturizer sunscreen lotion कुछ होगा वो लगा लूँगी तो ये देखो final look, ये मैं ready हूँ में एक है ये एक है कि अधियों में गाइज ये फेशल करने के बाद मुझे मेरी स्कीन इतनी जाधा soft लग रही है और बहुत hydrating skin लगती है, soft लगती है, shine आई हुई लगती है और बहुत softness होती है हमारी skin में तो बहुत अच्छा result है इस facial से अगर आपकी skin पहले डल हो तो अलग ही तरीके की चमका आजाती है जब भी आप ये facial करते हो और एक बिल्कुल natural अलग सा glow आपको दिखाई देता है जब भी आप इस तरीके से facial करते हो, बहुत अच्छा result आता है और आप देख सकते हो मैंने कोई भी basic ऐसा कुछ भी नहीं लगाया हुआ है मेरे skin के उपर बिल्कुल भी ने मैंने सिर्फ और सिर्फ lipstick वेर की हुई है मैंने eye makeup किया है जिसमें eyeliner only और eyebrows मैंने fill up किया है उसके अलावा मैंने अपने skin पर कुछ भी कुछ भी मतलब कुछ भी नहीं लगाया हुआ है और आप glow देख सकते हो softness देख सकते हो butterish एसी skin लगती है हमारी बहुत प्यारी बहुत अच्छा feel होता है guys और आप यह ज़रू ट्राय करके देखना आपको ज़रू अच्छा रिजल्ट आएगा और मैं आशा करती हूँ के आपको मेरा ये वाला भी वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा होगा तो मुझे comment section में feedback जरू देना है और नहीं भी तो भी बताना है तो मिलते हैं मेरे next वीडियो में जिसमें मैं आपको बताऊंगी के मैं अपना skincare routine बताऊंगी म और वो भी वीडियो आपको बहुत हिल्फुल रहने वाला है तो मिलते हैं बाबाई बाई नहीं रहे हैं जर चे टो मिलते हैं गिरह रख़ ऑपको बढांपकोब सेफ और पी अजाए रहा suburbs झाल झाल